Hello student, my name is Anuj Thind and today we are going to start the new topic of the chapter, The Human Eye and Colorful World. Before going to next class, recall the previous one. Previous lecture के अंदर आपने किया था बेटे डिस्पर्जन ऑफ लाइट का फिनोमेना और उसके अंदर उसका जो इफेक्ट होता है डिस्पर्जन का, that is the formation of rainbow, अच्छे से क्लियर कर लिया और I hope कि आपने भी बहुत अच्छे से पढ़ लिया होगा टॉपिक को। कोई डाउट है तो बेटे आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट कीजिए। वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए और अगर फर्स्ट टाइम इस चैनल के ऊपर आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, ठीक है। और आज के टॉपिक को अच्छे से समझना एंड पॉइंट तक कि रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट होता क्या है और इससे रिलेटेड तीन फिनोमिनाज हैं कि why do stars twinkle, why do stars appear to be twinkle. After that second phenomena आता है कि why the planets do not twinkle, and third phenomena is advance sunrise and delay sunset. ये तीनों फिनोमिनाज जो टोटली बेस्ड हैं एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन के ऊपर आज आप डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर कि एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन होता क्या है। देखिए नाम से ही है ना कि एटमॉस्फेयर के अंदर लाइट का रिफ्रैक्ट होना, दैट इज एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन। अब कॉन्सेप्ट होता क्या है, ठीक है। तो देखो क्या होता है कि अपने अर्थ के अराउंड, अर्थ के अराउंड क्या होता है, डिफरेंट लेयर ऑफ गैसेस होती हैं। एटमॉस्फेयर होता है, एटमॉस्फेयर का मतलब क्या होता है, डिफरेंट लेयर ऑफ गैसेस, ठीक है। और सभी गैसेस की जो डेंसिटी होती है वो अलग अलग होती है, ठीक है। जो लेयर अर्थ के बिल्कुल क्लोज होती है वहां पर डेंसिटी क्या होती है, ज़्यादा होती है गैसेस की। और जैसे जैसे आप ऊपर की तरफ जाते जाते हो, अलग अलग डिफरेंट लेयर्स आती जाती हैं, उनकी डेंसिटी भी क्या होती जाती है, चेंज होती जाती है, ठीक है। ऊपर की तरफ जाते जाओगे तो डेंसिटी क्या होती जाएगी, डिक्रीज होती जाएगी। क्लियर है ये बात, ठीक है। तो अब क्या फिनोमिना क्या होता है कि जैसे ही एक स्टार से या कहीं से भी अगर जो लाइट है वो इसके अंदर एंटर करती है इस मीडियम के अंदर, तो अपने को पता है कि जब light optically rarer to optically denser medium के अंदर, देखो ये सबसे ज़्यादा डेंसर है, ये उससे कम डेंसर है, ये उससे कम डेंसर है, ये सबसे कम डेंसर है, ठीक है। तो लाइट जब क्या होगी, optical rarer to optical denser medium के अंदर क्या करेगी, एंटर करेगी, तो क्या होगा, मान लो ये नॉर्मल है तो अपने को पता है कि बेंड टुवर्ड द नॉर्मल उसकी बेंडिंग हो जाएगी। इससे ज़्यादा ये डेंसर है, ठीक है, तो क्या होगा कि लाइट फिर से उसकी बेंडिंग हो जाएगी। अब इससे ज़्यादा ये डेंसर है तो लाइट की फिर से क्या होगी, बेंडिंग हो जाएगी। तो कंटिन्यूसली लाइट की देखो क्या हो रही है, बेंडिंग हो रही है, रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट, इसी को ही तो बोलते हैं। अगर लगातार एटमॉस्फेयर के अंदर लाइट की क्या हो रही है बेटे, बेंडिंग हो रही है, that bending of light is known as refraction of light. और ये रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट कहाँ पे हो रहा है, एटमॉस्फेयर के अंदर हो रहा है। तो इस एटमॉस्फेयर के अंदर ये इस फिनोमेना को आप क्या बोल देते हैं, एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन।
क्लियर है बात? फिर से बता देता हूँ, अपने अर्थ के around different layer of gases होती हैं, अलग अलग लेयर ऑफ गैसेस होती हैं और सभी गैसेस की डेंसिटी क्या होती है, अलग अलग होती है। ठीक है, कोई ऐसा मीडियम आएगा जिसकी जो ऑप्टिकली डेंसर है, उसके बाद ऑप्टिकली रेयरर है, फिर शायद ऑप्टिकली डेंसर आ जाए, क्योंकि ये जो डेंसिटी होती है ये कंटिन्यूसली चेंज होती रहती है। ये नहीं है कि मान लो इस जगह पे अब ऑप्टिकली डेंसर है तो कुछ टाइम बाद ये यहाँ पर पोजीशन रेयरर की भी आ सकती है। तो टाइम के साथ साथ टेम्परेचर जो होता है कंटिन्यूसली चेंज होता है। कंटिन्यूसली चेंज होने के साथ साथ क्या होता है कि यहाँ पर डेंसिटी कंटिन्यूसली चेंज होती रहे, कभी ऑप्टिकल डेंसर आ गया, कभी रेयरर आ गया, डेंसर आ गया, रेयरर आ गया। तो जब लाइट इस वे के अंदर जाएगी, कभी डेंसर से पास करे, कभी रेयरर के अंदर, तो उसका कंटिन्यूसली क्या होगा, रिफ्रैक्शन होगा, उसकी कंटिन्यूसली बेंडिंग होगी। तो एटमॉस्फेयर के अंदर लाइट का बेंड होना, that is atmospheric refraction. Clear है बात? अब इसी रिफ्रैक्शन की मैंने डेफिनेशन भी यहां पर लिखी हुई है। When the light ray enter the earth atmosphere, then it continuously goes from rarer to a denser medium, rarer to denser, इससे ज्यादा और ये denser आ गया, ठीक है, rarer to a denser medium, therefore refraction of light takes place. Obviously है कि उसकी बेंडिंग हो रही है, that mean refraction हो रहा है लाइट का, ठीक है। This refraction of light by earth atmosphere is called atmospheric refraction. I hope कि आपको क्लियर होगी होगी ये बात, ठीक है। अब इससे रिलेटेड आते हैं तीन फिनोमिनाज के ऊपर बात करते हैं। तो सबसे पहले आप बात करते हैं twinkling of star की, कि twinkling of star क्या होता है, ठीक है। तो राइट कर लीजिए एक बार, फिर आते हैं twinkling of star के ऊपर। Twinkling of star क्या होता है? Twinkling of star, twinkle twinkle little star. Actual में twinkling of star होता क्या है, इसके ऊपर आप बात करने वाले हैं, ठीक है। कि आपने देखा होगा कि एटमॉस्फेयर के अंदर जो आपको स्टार्स दिखते हैं वो twinkle करते हुए अपीयर्स होते हैं, बट क्या एक्चुअल के अंदर वो अपीयर twinkle कर रहे होते हैं? तो आंसर है नो। एक्चुअल के अंदर स्टार्स कभी भी twinkle नहीं करते, वो अपने को हमेशा twinkle करते हुए अपीयर होते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आता है आपके फाइनल एग्जाम में टू मार्क्स से रिलेटेड, टू मार्क्स और मैक्सिमम थ्री मार्क्स का क्वेश्चन आ जाता है कई बार, लेकिन जनरली ये टू मार्क्स के अंदर क्वेश्चन पूछा जाता है। तो जब भी आपको इस क्वेश्चन का आंसर लिखना हो तो सबसे पहले तो आपने वर्ड लिखना है, this is due to atmospheric refraction. देखो आगे जितने भी फिनोमिनाज आपने करने हैं, चाहे मैं प्रीवियस फिनोमिना की बात करूं कि जिसके अंदर फॉर्मेशन ऑफ रेनबो से रिलेटेड क्वेश्चन आ गया, तो हमेशा आपकी जो फर्स्ट लाइन होनी चाहिए आंसर की, तो this is due to, अगर रेनबो के बारे में पूछा गया तो this is due to dispersion of light. और अगर आपने वहां पर पूछा गया कि why the stars to appears to be twinkle, तो आपकी आंसर की फर्स्ट जो लाइन है वो ये होनी चाहिए कि this is due to atmospheric refraction. Why the planet do not twinkle, this is due to atmospheric refraction. Why the stars appear before sunrise, ठीक है, एंड अपीयर्स आफ्टर sunset, तो इसके पीछे रीज़न क्या है? तो आंसर आपने एक ही फर्स्ट लाइन लिखनी है, this is due to atmospheric refraction. इसके बाद आगे की कहानी आपने लिखनी है। क्लियर है ये पॉइंट? ठीक है, तो अब बात करते हैं सबसे पहले कि स्टार्स twinkle करते हुए अपने को अपीयर क्यों होते हैं, क्यों ऐसा लगता है कि जब भी आप अर्थ से देखते हो कि स्टार आप twinkle कर रहे हैं, ठीक है, फ्लक्चुएटिंग हो रही है उनकी पोजीशन, कैसे क्यों अपीयर होता है। ठीक है, तो मैंने अभी आपको बताया कि अपने अर्थ के अराउंड क्या होता है, डिफरेंट लेयर ऑफ गैसेज होती हैं और लाइट का कंटिन्यूसली बेंडिंग होती है एटमॉस्फेयर के अंदर, और इसी कंटिन्यूसली बेंडिंग ऑफ लाइट को बोला जाता है एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन। तो क्या होता है कि अर्थ, मान लो ये अर्थ है अपने पास, ठीक है, और अर्थ के अराउंड क्या है, डिफरेंट लेयर ऑफ गैसेज हैं, डिफरेंट लेयर ऑफ गैसेज हैं, ठीक है। तो इन गैसेज की डेंसिटी कंटिन्यूसली चेंज होती है। अब डेंसिटी चेंज होने से उनका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी कंटिन्यूसली चेंज होता है। देखो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का मतलब क्या है कि कोई मीडियम कितना डेंसर है, that is the refractive index, ठीक है, कितने टाइम उसकी वेलोसिटी के अंदर डिक्रीज आ जाता है। जैसे कोई मीडियम डेंसर आएगा तो लाइट की स्पीड धीरे हो जाएगी, फिर रेयर आ रहा है फिर थोड़ी तेज होगी, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कंटिन्यूसली क्या होता है, चेंज होता है, ठीक है। अब उससे एक इफेक्ट और भी पड़ता है, जब लाइट डेंसर से रेयरर में जाएगी तो कंटिन्यूसली अपने पास जो लाइट आ रही है ना उसकी अमाउंट भी फ्लक्चुएट होती है, इंटेंसिटी ऑफ लाइट भी वेरी करती है, ठीक है। तो कभी अमाउंट अपने पास ज़्यादा आती है, कभी अमाउंट क्या हो जाती है, कम हो जाती है, लाइट की इंटेंसिटी इफेक्ट करती है यहाँ पर। किसकी वजह से? रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। मान लो इस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम है, इसका ज़्यादा है, इसका और ज़्यादा है, तो जब लाइट आएगी, ठीक है, तो क्या होता है कि मान लो ये स्टार है अपने पास, ठीक है, इस स्टार से लाइट आ रही है एटमॉस्फेयर के अंदर एंटर कर रही है, और अपने को पता है कि उसका कंटिन्यूसली क्या होता है, बेंडिंग होती जाती है लाइट की, ठीक है, और अपने को ये स्टार एक्चुअल में यहाँ अपीयर होगा, ये स्टार कहाँ अपीयर होगा, यहाँ पर आता है। ये एक क्वेश्चन भी है यहाँ पर कि स्टार हमेशा अपने को उनकी एक्चुअल पोजीशन से हाई पोजीशन पे दिखते हैं। क्वेश्चन अगर ये आ जाता है why the stars appear at higher position from their actual position, तो आंसर भी यही है, ड्यू टू एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन की वजह से। देखो लाइट की कंटिन्यूसली बेंडिंग होगी, बेंडिंग होने से क्या होगा कि स्टार्स की एक्चुअल पोजीशन उनकी हायर एक्चुअल पोजीशन से वो स्टार अपने को हमेशा हायर पोजीशन पे दिखते हैं, ठीक है। अब क्या हुआ कि जैसी लाइट एंटर करी तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चेंज होता है, टेम्परेचर चेंज होता रहता है इन मीडियम्स का, इन लेयर्स का कंटिन्यूसली क्या होता है, टेम्परेचर चेंज होता है, ठीक है। अब टेम्परेचर चेंज होने से रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कंटिन्यूसली चेंज होता है। मेरे पॉइंट को एक एक को समझते जाना, ठीक है। मैंने क्या बोला कि जो ये डिफरेंट लेयर ऑफ गैसेस हैं यहाँ का, कंटिन्यूसली टेम्परेचर चेंज होता है और टेम्परेचर चेंज होने से रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चेंज होता है और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के चेंज होने से डेंसिटी चेंज है यहाँ पर, ठीक है। और डेंसिटी के चेंज होने से इंटेंसिटी के ऊपर इफेक्ट पड़ता है मेरे भाई, इंटेंसिटी के ऊपर इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। तो कभी अपने पास लाइट की इंटेंसिटी ज़्यादा पहुंच पा रही है, कभी कम पहुंचेगी। तो एक तो ये हुआ कि अपने को अगर दूर से दूर कोई यार बल्ब लगा हुआ है और उसकी लाइट कभी अपने पास कम आ रही है, ज़्यादा आ रही है, तो अपने को वो कैसा होगा, फ्लक्चुएट करता, फ्लिकर करता हुआ दिखाई देगा। क्लियर है ये बात, ठीक है। सेकेंड थिंग क्या होती है कि जैसे लाइट एंटर करी, देखो एक तो इंटेंसिटी का फिनोमेना ध्यान में रखो आप, ठीक है। सेकंड फिनोमेना क्या है यहाँ पर, क्यों twinkle करते हुए अपीयर होते हैं, कंटिन्यूसली रिफ्रैक्शन होने की वजह से, कंटिन्यूसली रिफ्रैक्शन होने की वजह से, मान लो पहले एक बार स्टार आपको यहाँ दिखा, ठीक है, यहाँ से दिखा, अब क्या हो गया, यहाँ पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या हो गया, चेंज हो गया। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चेंज होते स्टार फिर से वापस आ गया, यहीं उसकी पोजीशन चेंज हो, हल्की सी पोजीशन क्या होती है, स्लाइटली उसकी पोजीशन चेंज होती रहती है इस वे के अंदर। फिर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चेंज हुआ लाइट का, ठीक है, जैसे मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चेंज हुआ तो लाइट का इंटेंसिटी के ऊपर फिर पड़ा, उसकी बेंडिंग के ऊपर इफेक्ट पड़ा, तो उसकी पोजीशन स्टार की चेंज हो जाती है, ठीक है। स्टार की पोजीशन चेंज नहीं हो रही, अपने को ऐसे लगता है कि उसकी पोजीशन चेंज होगी, ठीक है, पोजीशन अपने को अपीयर होती है, ठीक है। तो जैसे ही रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चेंज हुआ, टेम्परेचर चेंज हुआ, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चेंज हुआ, डेंसिटी चेंज हुई, तो उसकी पोजीशन के अंदर भी क्या आया, चेंज आया। फिर से टेम्परेचर चेंज हुआ, टेम्परेचर चेंज होने से उसकी पोजीशन फिर से चेंज हुई, तो ऐसे लगा अपने को कि स्टार्स की पोजीशन चेंज हो रही है, इंटेंसिटी चेंज हो रही है, तो स्टार्स कैसे अपीयर हुए, twinkle करते हुए अपने को अपीयर हुए। क्लियर है ये बात, ठीक है। तो आपने क्वेश्चन आता है तो आपने आंसर के अंदर क्या लिखना है कि एटमॉस्फेयर के अंदर कंटिन्यूसली जो है टेम्परेचर चेंज होता रहता है, टेम्परेचर के चेंज होने से रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चेंज होता है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के चेंज होने से इंटेंसिटी ऑफ अमाउंट के ऊपर इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। और जिसकी वजह से इनकी स्टार्स की जो पोजीशन है ये स्लाइटली वेरी करती रहती है। अपने को ऐसा लगता है, एक्चुअली में वेरी नहीं करती है, अपने को ऐसे अपीयर होता है कि इनकी पोजीशन क्या कर रही है, वेरी कर रही है, और वेरी करने की वजह से ही क्या होता है, ये अपने को फ्लक्चुएट करते हुए, फ्लिकर करते हुए, स्टार्स twinkle करते हुए अपने को अपीयर होते हैं, ठीक है। तो मैंने वैसे लिखा भी है इसके बारे में, कुछ लिखा है मैंने, कुछ बातें आपको, देखो यहाँ पर मुझे, मेरे पास थोड़ी स्पेस की प्रॉब्लम थी तो मैंने कई बातें आपको ओरल बताई हैं, जैसे मैंने टेम्परेचर का आपको कॉन्सेप्ट समझाया, मैं यहाँ लिख नहीं पाया हूँ, ठीक है। तो आप लिख लेना, कि यहाँ पर टेम्परेचर चेंज होता है अपने एटमॉस्फेयर के अंदर। टेम्परेचर चेंज होने की वजह से क्या हुआ, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कॉन्टीन्यूसली चेंज होता है। तो मैंने कुछ बातें यहाँ पर लिख दी हैं, कुछ बातें मैंने आपको ओरल बता दी हैं। आप अपने नोट्स के अंदर सारी बातों को एज इट इज़ लिखना बेटे आप, ठीक है। तो मैं कहता हूँ कोई रोक ही नहीं सकता आपके मार्क्स कंप्लीट ना दे आपको वो, ठीक है। तो क्या लिखा है यहाँ पर, the atmosphere of the earth is not uniform but consist of different layer of gases, है ना। यूनिफॉर्म एक जैसा तो है नहीं, बहुत सारी लेयर हैं, अलग अलग डेंसिटी है, ठीक है। The layer closer to the earth optically denser, मैंने पहले भी आपको बताया था कि जो लेयर अर्थ के बिल्कुल क्लोज होगी वो ज़्यादा ऑप्टिकली डेंसर होगी, जैसे जैसे आप ऊपर जाते जाओगे वो ऑप्टिकली रेरर होती जाएगी, ठीक है। तो जैसे लाइट एंटर करती है एटमॉस्फेयर के अंदर बिल्कुल अपर मोस्ट से लोअर मोस्ट लेयर की तरफ, तो उसकी कंटिन्यूसली बेंडिंग होती रहती है। एक लेयर से दूसरी लेयर में जाएगी तो कंटिन्यूसली बेंडिंग होगी, that is the atmospheric refraction. और बेंडिंग होने से क्या होगा, as a result the position of the star की फ्लक्चुएटिंग, ठीक है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चेंज होगा और स्टार्स की पोजीशन क्या करेगी, अपने को फ्लक्चुएट होती हुई अपीयर होगी, और इसी की फ्लक्चुएटिंग की वजह से ही the stars appear to be twinkle. Clear है ये बात, ठीक है। इसी का ही एक और क्वेश्चन आता है, why the planet do not twinkle, अपने को प्लेनेट twinkle करते हुए क्यों अपीयर नहीं होते। तो प्लीज एक बार इसको राइट कर लीजिए, फिर आते हैं उसके ऊपर कि प्लेनेट क्यों नहीं twinkle करते हुए अपीयर होते। Why the planet do not twinkle, ये अपना नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि प्लेनेट twinkle करते हुए अपने को क्यों अपीयर नहीं होते, ठीक है। तो मैंने अभी आपको बताया कि स्टार्स का एक तो डिस्टेंस बहुत दूर होता है, वो work as a point source की तरह वर्क करते हैं वो, ठीक है। प्लैनेट जो होते हैं ये एक तो क्लोजर टू द अर्थ होते हैं, बहुत ज़्यादा क्लोज होते हैं एज कंपेयर टू स्टार्स, ठीक है। वैसे तो सन भी क्या है, क्लोजर टू द अर्थ है, लेकिन ये अदर कंपैरिजन में, अदर स्टार के कंपैरिजन में ये क्लोजर है, लेकिन इसका भी डिस्टेंस बहुत है, ठीक है। तो लेकिन प्लैनेट जो हैं उनका डिस्टेंस जो होता है, एक तो अर्थ के क्या होता है, क्लोज होते हैं, ये डिस्टेंस कम होता है, ठीक है। सेकेंड थिंग क्या होती है कि प्लैनेट्स का अपना कोई लाइट नहीं है, प्लैनेट्स की अपनी कोई लाइट नहीं है। ये किस, किसकी हेल्प से दिखते हैं, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट की वजह से जो प्लैनेट है अपने को अपीयर्स होते हैं, जो दिख, दिखाई देते हैं। ये किसकी वजह से, रिफ्लेक्शन, कि जैसे स्टार्स की लाइट इनके ऊपर, प्लैनेट के ऊपर पड़ती है तो ये लाइट को रिफ्लेक्ट करवाते हैं और उसी रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट की वजह से ये अपने को अपीयर होते हैं। क्लियर है। अच्छा, अब क्या होता है कि अर्थ, अर्थ के एटमॉस्फेयर के अंदर ये सपोज कोई प्लेनेट है, ये कोई प्लेनेट था, ये प्लेनेट है, ठीक है, और प्लेनेट के ऊपर भी जो लाइट पड़ती है वो किसी स्टार से पड़ती है, ठीक है, और ये लाइट को क्या करता है, रिफ्लेक्ट करवाता है, और रिफ्लेक्ट होके जो लाइट अपने पास आती है बेंडिंग होती हुई वो अर्थ पे पहुंचती है, अर्थ सरफेस पे पहुंचती है, ठीक है। अब क्या करता है यहाँ पर, ये अपने को फिर twinkle करता हुआ अपीयर क्यों नहीं दिखता? अब दो रीजन है यहाँ पर, एक चीज समझना एक एक पॉइंट को, कि पहले तो पहली बात तो इसकी खुद की लाइट नहीं है। जैसी लाइट स्टार की लाइट इसके ऊपर प्लेनेट के ऊपर पड़ेगी, लाइट को क्या करवाएगा, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट की वजह से लाइट रिफ्लेक्ट होगी और तो ये विजिबल हो जाएगा, अपने को दिखना शुरू कर देगा। देखो इस यूनिवर्स में ये बात है कि अपने को कोई भी चीज़ विजिबल कब होती है, जब वो लाइट का रिफ्लेक्ट करवाएगी, लाइट को रिफ्लेक्ट करवाती है, जैसी लाइट रिफ्लेक्ट होकर जाएगी वो चीज़ विजिबल हो जाएगी। तो ऐसे प्लेनेट जो है ये विजिबल हो जाते हैं, दिखने शुरू हो जाते हैं, ठीक है। अब ये twinkle क्यों नहीं कर रहे हैं, क्योंकि ये एक पॉइंट सोर्स है, पॉइंट सोर्स बहुत दूर है, ये पॉइंट सोर्स है, ठीक है। ऐसे जब इसके ऊपर लाइट पड़ती है तो अब क्या फिनोमेना होता है, इधर समय ना इस चीज को कि इसके अलग-अलग पॉइंट्स के ऊपर अलग-अलग जगह पे क्या पड़ेगी, इसकी लाइट पड़ेगी। तो मान लो इसका क्या होता है कि एक जितने भी पोर्शन के ऊपर लाइट पड़ेगी, जितने भी पोर्शन के ऊपर लाइट पड़ेगी, ऐसे अपीयर होता है कि हर पोर्शन उसका एक पॉइंट सोर्स की तरह काम करना शुरू करता है, ठीक है, एक पॉइंट सोर्स की तरह। मान लो इस पॉइंट से लाइट क्या हो रही है, ज़्यादा आ रही है, तो इस साथ वाले पॉइंट से लाइट की वैल्यू क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो इस पॉइंट से साथ वाले पॉइंट से लाइट की इंटेंसिटी ज़्यादा, तो पास वाले से लाइट की इंटेंसिटी कम, साथ वाले से ज़्यादा तो उसके पास क्या होती है, कम। ये एक नासा की एक इमेज भी यहाँ पर दी हुई है, ठीक है, आप सर्च करना नासा की जो इमेज है प्लैनेट्स के ऊपर ट्विंक, ट्विंकलिंग ऑफ के, तो वो आपके सामने होगी कि जो ये अ, अपने पास शेप होती है प्लेनेट की, तो इसके ऊपर जैसी लाइट पड़ती है तो ये सारा एक अलग-अलग जगह जो होती है प्लेनेट की वो, वो act as a point source, her point source की तरह काम करना शुरू कर देते हैं। और जैसे ही पॉइंट सोर्स काम करेगा उसमें से लाइट अमिट होगी, ऐसे लगेगा कि उसमें से क्या हो रही है, लाइट अमिट हो रही है। और किसी पोर्शन से अगर लाइट ज़्यादा आ रही है तो उसमें से ही प्लेनेट के किसी पोर्शन से लाइट की इंटेंसिटी कम भी आ रही होगी, फिर किसी पोर्शन में से ज़्यादा आ रही है तो किसी पॉइंट में से लाइट की इंटेंसिटी कम आ रही है। तो नेट इंटेंसिटी की अगर मैं बात करूं यहाँ पर एवरेज जब निकाली जाती है तो अगर ज़्यादा वाली फिर कम वाली, तो ये एक दूसरे के इफेक्ट को क्या कर देते हैं, नलीफाई कर देते हैं। एवरेज इसकी क्या बन जाती है अपने पास, जीरो बन जाती है। कि जो लाइट की इंटेंसिटी के अंदर जो चेंज आया तो एवरेज चेंज क्या निकल गया, जीरो। इंटेंसिटी के अंदर कोई चेंज ही नहीं आ रहा।
ठीक है, और जब इंटेंसिटी के अंदर कोई चेंज नहीं आएगा तो वो चीज़ अपने को क्या होगी, फ्लिकर करती हुई अपीयर नहीं होगी। तो इसके अंदर मैंने यहाँ पर लिखा भी हुआ है कि planet do not emit light, however they become visible due to the reflection of light falling on them. ठीक है, किसकी वजह से विजिबल होते हैं, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट की वजह से। The planets are much closer to the earth and thus can be considered as extended source of light. Extended source का, का मतलब क्या है कि ऐसा लगता है कि लाइट इसमें से आ रही है, ये लाइट को एमिट कर रहा है। जैसे मून है, मून क्या एक प्लेनेट है, उसकी खुद की लाइट नहीं है मून की, वो जैसे स्टार्स के ऊपर पड़ती है लाइट, वो लाइट को रिफ्लेक्ट करवा के अर्थ पे भेजता है और अपने को ऐसा लगता है कि वो लाइट मून से आ रही है, एक एक्सटेंडेड सोर्स की तरह काम करना वो शुरू कर रहा है वो। ठीक है, अच्छा ऐसे ही आगे लिखा हुआ है the fluctuation of light coming from various point of the planet get average out at average out. अपने को जो वेरियस पॉइंट से जो लाइट निकलती है, किसी पॉइंट से कि लाइट की इंटेंसिटी ज़्यादा निकल रही है, किस पॉइंट से लाइट की इंटेंसिटी कम आ रही है, तो जब आप उसकी एवरेज निकालते हो तो एक दूसरे को क्या कर देते हैं, एवरेज आउट कर देते हैं। एवरेज आउट मतलब नलीफाई कर देते हैं, एक दूसरे के इफेक्ट को क्या कर देते हैं, खत्म कर देते हैं। तो ऐसा लगता है कि इंटेंसिटी के अंदर कोई चेंज नहीं आ रहा। ठीक है, और जब इंटेंसिटी के अंदर चेंज नहीं आ रहा है तो ड्यू टू एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन क्या हो रहा है कि ठीक है अपने को यहाँ पर बेंडिंग तो हो ही रही है लाइट की, ठीक है, एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन, लेकिन इंटेंसिटी के अंदर ना चेंज आने की वजह से एज ए रिजल्ट अपने को क्या मिलता है कि ये प्लेनेट twinkle करते हुए ही अपीयर नहीं होते अपने को। क्लियर है? फिर से बता देता हूँ एक शॉर्ट के अंदर कि स्टार प्लेनेट की अपनी कोई लाइट नहीं होती है, जैसे ही स्टार्स की लाइट इसके ऊपर पड़ती है तो ये रिफ्लेक्शन की वजह से क्या होता है, ये विजिबल हो जाते हैं। हर एक पॉइंट इसके ऊपर एक पॉइंट सोर्स की तरह काम करता है। ठीक है, तो किसी पॉइंट से लाइट की इंटेंसिटी ज़्यादा तो किसी पॉइंट से लाइट की इंटेंसिटी कम, तो एवरेज जब निकालते हैं तो इंटेंसिटी क्या निकल जाती है, जीरो हो जाती है। और अगर इंटेंसिटी के अंदर चेंज जीरो हो गया तो it means क्या हुआ कि अपने को फिर वो twinkle करते हुए अपीयर ही नहीं दिखाई देंगे। ठीक है, तो ये एक आंसर रहेगा। ठीक है, कि जब भी आपने लिखना हो तो आप इस आंसर को लिखिए टू मार्क्स के अंदर, तो आपको कंप्लीट वहाँ पर मार्क्स मिलेंगे टू। ठीक है, तो इसके बाद एक और फिनोमेना भी है, advance sunrise and delay sunset. ठीक है, उसके ऊपर भी आप बात करते हैं कि वो फिनोमेना क्या चीज़ है। राइट कर लिया आपने, ये स्क्रीनशॉट ले लो। ठीक है, advance sunrise and delay sunset. ठीक है, हेडिंग बनाना advance sunrise and delay sunset, ये किसकी वजह से होता है। ठीक है, एडवांस, ये क्वेश्चन आ जाता है Advance Sunrise Sunrise and delay sunset, and delay sunset, ठीक है। एक्चुअल में क्या होता है, ये अर्थ का <clears throat> horizon है, अर्थ का होरिजोन है, और इसके आउटर साइड मैंने आपको क्या बोला है कि डिफरेंट लेयर ऑफ गैसेस होती हैं, ठीक है। मॉर्निंग के टाइम क्या होता है, मान लो ये सन है, पहली बात तो मॉर्निंग और इवनिंग टाइम जो डिस्टेंस होता है अर्थ का सन से, ये क्या होता है, ज़्यादा होता है, <clears throat> ठीक है। अब क्या होता है कि जैसे लाइट, जैसे ही लाइट एटमॉस्फेयर में एंटर करता है, अभी देखो सनराइज नहीं हुआ है, होरिजोन से नीचे है, ठीक है। तो जैसे ही लाइट एटमॉस्फेयर में एंटर करेगी तो अपने को पता है ये डिफरेंट लेयर ऑफ गैसेज हैं, ठीक है। तो उसका क्या होगा, बेंडिंग होगी, यहाँ पर आई तो उसकी क्या होगी, बेंडिंग होगी लाइट की, और यहाँ पहुँची तो फिर और बेंडिंग होगी लाइट की, ठीक है। तो जैसे ही एटमॉस्फेयर पे पहुँचे तो अपने को सन यहाँ अपीयर हुआ, अभी सनराइज भी नहीं हुआ था लेकिन अपने को सन यहाँ पर अपीयर हो रहा है, इसकी वर्चुअल इमेज यहाँ पर बनती है, ठीक है। यही सेम फिनोमेना क्या होता है ड्यूरिंग सनसेट होता है कि इधर देखो सनराइज होने से पहले ही उसकी इमेज यहाँ बन जाती है, अपने को दिखना शुरू हो जाता है। तो ये भी किसकी वजह से है, एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन की वजह से है, ठीक है। ऐसे ही जब सनसेट हो जाता है, ठीक है, तो सनसेट होने के बाद भी अपने को वो दिखता रहता है। तो ये भी किस वजह से, क्योंकि सनसेट होने के बाद जैसे ही वो होरिजोन से नीचे जाता है तो लाइट एटमॉस्फेयर में देखो लाइट तो कंटिन्यूसली उसमें से एमिट हो रही है, तो जैसे एटमॉस्फेयर में एंड करेगी तो उसका कंटिन्यूसली क्या होता है, लाइट की बेंडिंग होती जाती है। और लाइट बेंड होने से अगर कोई पर्सन अर्थ से देख रहा है तो उसकी वर्चुअल इमेज कहाँ बनेगी, यहाँ दिखेगा उसको सन, ठीक है। तो ये फिनोमेना रहता है कि Advance Sunrise के सनराइज होने से पहले ही अपने को दिखना शुरू हो जाता है और सनसेट होने के बाद तक अपने को ये विजिबल होता रहता है। तो ये डिफरेंस भी होता है, ये टू मिनट का डिफरेंस यहाँ होता है और टू मिनट का यही डिफरेंस यहाँ होता है। मतलब सनराइज हो, दो होने से दो मिनट पहले ही अपने को वो अपीयर दिखना शुरू हो जाता है और सनसेट होने के बाद दो मिनट तक अपने को वो सन अपीयर होता रहता है, ठीक है। तो ये एक फिनोमेना था Advance Sunrise का और डिले सनसेट का। तो इसके अंदर भी आपने आंसर क्या लिखना है, this is due to atmospheric refraction. When the light and when the sun below the horizon and the light enter into, into the atmosphere, the, the light continuously refract. Due to atmospheric refraction, the sun appears एट दिस पोजीशन, ठीक है। और ये जो डिफरेंस रहेगा ये टू मिनट का रहेगा और at the time of evening same process takes place again, तो यहाँ पर भी जो डिफरेंस रहेगा ये भी दो मिनट का रहेगा। तो एक दिन के अंदर ओवरऑल फोर मिनट का यहाँ पर डिफरेंस रहता है। तो ये भी किसकी वजह से हो रहा है, एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन की वजह से। तो I hope कि आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। आज अपन ने तीन फिनोमेना सीखे हैं, है ना, twinkling of star, why do stars twinkle, second why the planet do not twinkle, और थर्ड कि सनराइज और sunset, advance sunrise and delay sunset क्यों होता है। तो ये सारा फिनोमेना किसकी वजह से है, एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन की वजह से। और एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन क्यों होता है, डिफरेंट लेयर ऑफ गैसेज होती हैं, डेंसिटी चेंज होती है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चेंज होता है, इंटेंसिटी चेंज होती है। तो ये सारी बातें आज आपने सीखी। और एक लास्ट लेक्चर जो नेक्स्ट आएगा इस चैप्टर का, दैट वो आएगा स्कैटरिंग ऑफ लाइट के ऊपर, ठीक है। तो ऐसे ही बने रहिए, एक एक चीज़ को समझते रहिए। आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है ड्यूरिंग पढ़ते टाइम, लेक्चर सुनते टाइम, तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर कमेंट कीजिए, मैं आपकी हर प्रॉब्लम को बेटे सोल्व करने के लिए रेडी हूँ, ठीक है। तो ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। वीडियो अच्छी लगी है तो ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल के ऊपर फर्स्ट टाइम आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और सबसे इंपॉर्टेंट थिंग जो मैं हर लेक्चर के अंदर बोलता हूँ, अपना ध्यान रखिए, घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।